अस्सलाम वालेकुम फाइनली एक और नई जगह और बिल्कुल खूबसूरत ये भी है। आप देख लें और अभी हम लोग ऊपर भी चढ़ेंगे। हमारे ज़फ़र भाई के साथ। ज़फ़र भाई, थोड़ा इधर देख लीजिए ना, आइए ना ऊपर आइए। अब पीछे क्रिकेट हो रहा है, वो पीछे मैं दिखा देता हूँ। वहाँ पे क्रिकेट भी होता है, आप देख लें। और यहाँ हमारी बाइक खड़ी हुई है जो मेरी हम सफ़र है, और यहाँ पे गाय वाय भी चलती है और अच्छा क्रिकेट यहाँ पे हो रहा है, ठीक है। तो फिर अभी जो हम लोग चढ़ाई करेंगे इधर, ये पत्थर भी हमारे पीछे है और ऊपर चढ़ के आपको दिखाते हैं। ज़फ़र भाई हमारे पीछे पीछे आ रहे हैं। रास्ता बहुत ख़राब है, देखो रास्ता कैसा, बिल्कुल हमें कैसे जाना पड़ रहा है। और ऊपर चढ़ना है, कम से कम उस पत्थर तक तो जाना ही जाना, ख़ास के मुझे, क्योंकि मैं ऐसी चीज़ को बिल्कुल दबा के पसंद करता हूँ। और अभी मैं गिर जाता, यहाँ फिसला मेरा पैर। फिर से ऊपर, हाँ फिर यहाँ पे घास है छोटी छोटी, पर इस पत्थर पे अभी हम बैठेंगे और यहाँ से आपको हम टोटल नज़ारा दिखाएंगे कैसा लगता है यहाँ से। अभी काफ़ी ऊपर आ चुका हूँ और यहाँ से जो आपको सीन दिखेगी वो बिल्कुल खूबसूरत रहेगी। और यहाँ का व्यू भी थोड़ा अच्छा है। थोड़ी थकान हो रही है, चढ़ने में थकान ज़्यादा हो जाती है। <laughs> ज़फ़र भाई हमको देख रहे, ज़फ़र भाई नीचे ही रह गए और हम काफ़ी ऊपर आ गए। भाई लोग ये देखो, नीचे हमारे गांव में क्रिकेट हो रहा, वहाँ पे बैठे हुए हैं ज़फ़र भाई, और इधर वाली पहाड़ आप देख सकते हैं। और हर जगह चारों तरफ से पहाड़ से घिरा है हमारा बिहार। और यहाँ पे कहाँ कहाँ की पहाड़ दिख रही है ये हम आपको नहीं बता सकते, काहे क्योंकि हम खुद नहीं जानते कि यहाँ पे कहाँ कहाँ से पहाड़ घिरी हुई है। और वहाँ आपको देखने में बहुत ज़्यादा छोटा छोटा लग रहा होगा, लेकिन रियली में ये है बहुत ज़्यादा बड़ा बड़ा, ठीक है। तो इधर देखें, मैच के दर्शक लोग भी बैठे हुए हैं जो मैच का आनंद ले रहे हैं वहाँ पे बैठ के। और यहाँ पे चिड़िया उड़िया भी है थोड़ी सी, तो उसके दर्शन आपको शायद होंगे या ना होंगे वीडियो में कोई गारंटी नहीं है, क्या कि यहाँ की चिड़ियों को पता होता है कि उनके दुश्मन है ये इंसान।
और ये है हमारे गांव का एक छोटा तालाब है ये, लेकिन है ये भी तालाब ही। और एक और मैं आपको दिखाने वाला हूँ तालाब, लेकिन उसके लिए मुझे शायद खड़ा होना पड़ेगा। बिस्मिल्लाह। तो तो ये जो आपको दिखा वहाँ पे, वो जो बना हुआ है ऐसे घूम के, तो वो तालाब है, लेकिन यहाँ से सही से नहीं दिख सकता क्योंकि मैं उस लेवल पे हूँ नहीं अभी। और अभी हम फिर से शायद चढ़ाई करेंगे, लेकिन आज यहाँ बारिश हुई है तो पैर बहुत ज़्यादा फिसल रहा है। और ये जड़ देखें जो बिल्कुल सांप की तरह लग रही है। तो यहाँ से हम चढ़ेंगे अभी शायद, लेकिन यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो डर होता है वो पैर फिसलने का होता है। यहाँ पे कोई जंगली जानवर नहीं है ऐसा जो आपको ख़तरा पहुँचा सकते पहुँचा सकते हैं। यहाँ पे सिर्फ एक चीज़ से डर लगता है इंसान को, वो है सांप। सांप, बिच्छू, कीड़े मकोड़े, कुछ कीड़े मकोड़े। और यहाँ पे अगर हम चढ़ेंगे तो आपको और दूर तक दिखा सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा चढ़ाई है यहाँ से। और यहाँ से चढ़ना थोड़ा सा पॉसिबल भी नहीं है, काहे कि आप देखिए यहाँ पे मट्टी यहाँ की कितनी गीली है, देखिए, देख लें आप लोग यहाँ पे। तो यहाँ से अगर हम चढ़ेंगे तो पक्का गिर जाएंगे। लेकिन एक और है मेरे पास। और ये आप बादल देख लें जो कितना सुंदर लग रहा, माशाअल्लाह से। अल्लाह ने बहुत खूबसूरत दुनिया बनाई है भाई। ये देखें आप, ये कितने खूबसूरत लग रहे हैं। और यहाँ से फिर हम इस पर चढ़ेंगे। ये रहा मेरा पहला और ये रहा मेरा दूसरा कदम। और अब हम आगे की ओर, तो हम बिल्कुल यहाँ पे, यहाँ से आप नीचाई देख लें इसकी कितनी ज़्यादा नीचाई है और हम कहाँ खड़े हुए हैं। मेरा दोनों पैर आप देख लें, ये देखिए कितनी नीचाई है इसमें। अगर हम गिर गए तो शायद ही मेरा हाथ पैर तो टूट ही जाएगा पक्का, टूटना ही टूटना है, क्योंकि मैं बहुत ऊपर चढ़ा हुआ हूँ। बट ये देखें, आपको जो मैं दिखाने आया हूँ वो मैं दिखा दूँगा। तो ये मेरा हफ्ते में दो दिन vlog आता है, एक मंगल के दिन आता है, एक जुमे के दिन आता है। तो भाई इधर देख लें, हम तो बहुत ज़्यादा ऊंचाई पे चढ़े हुए हैं, आपने अभी देखा कि कितनी ऊंचाई पे हैं, लेकिन हम आपको और अच्छे से दिखा देते हैं। ये देख, हमारे पास सेल्फी स्टिक नहीं है ना, तो हम और अच्छे दिखे। ये देखें हमारे पत्थर जो है कितना ज़्यादा नीचे है, लेकिन मैं ये वीडियो आप तक पहुंचा के रहूँगा। और हमारे पीछे देख, और अभी जो ये सब हरा हरा जो आप लोगों को दिख रहा है, वो वजह ये है क्योंकि अभी बरसात आया हुआ है और बरसात में गांव की खूबसूरती, पहाड़ की खूबसूरती या जानवर वगैरह सब अच्छे दिखने लगते हैं, क्योंकि जानवरों को चारा से मतलब है और बरसात में चारा मिलता है। और इस वक्त हर जगह हरियाली है, चाहे कोई गांव में चला जाऊं। और एक और जो नेक्स्ट vlog जो हमारा आएगा वो एक अलग ही खूबसूरत जगह है, वहाँ हम कुछ दिन के बाद जाएंगे, तो वो vlog शायद जुमे के दिन पोस्ट होगा, लेकिन होगा ज़रूर। और पहले आप पीछे का फिर मैं आपको नज़ारा दिखाता हूँ एक बार और, ठीक है? ये जो है आपको सारी जो पहाड़ दिख रही हैं, ये बहुत पहले से है और ये बहुत पुरानी भी है और आपको पता होगा पत्थर बढ़ते भी हैं। नहीं पता है तो आपको आज शायद पता हो गया होगा कि पत्थर बढ़ते भी हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पे छोटी छोटी जो बकरी हैं, कितनी ऊपर चढ़, देखिए वो जो है वो वो जो वहाँ पे आपको जो दिख रही है वाइट कलर की वो बकरी है। उसके पीछे भी आपको एक और वाइट कलर की दिख रही है, वो भी एक बकरी है। ये देखें, ये भी बकरी ही है। तो यहाँ पे अभी जानवरों के लिए तो चारा बहुत है, लेकिन हम यहाँ बिल्कुल तना अकेले हैं। जो ऊपर आए हुए हैं, नीचे में लोग, हाँ जो आपको जो दिख रहा है ये देखें, यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा ताड़ है। और ये मेरी जूम करने के बाद शायद वीडियो फट गई होगी, क्योंकि ये भाई फ़ोन का कैमरा है और इतना ज़्यादा कहाँ से हो सकता है, इतनी ज़्यादा कैपेसिटी नहीं है इसके अंदर जो हर चीज़ को बारीकी से कैद कर ले। आप समझ रहे हैं, यहाँ पे जो है ये ताड़ है, ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। मैं जब उस पहाड़ पे जब चढ़ूँगा, देखिए उस पहाड़ उस पहाड़ पे जब मैं चढ़ूँगा तो वो मैं आपको बिल्कुल बारीकी से दिखा दूँगा। और ज़फ़र भाई वहाँ बैठे हुए हैं, ये देखें ज़फ़र भाई चुपचाप से बैठे हुए हैं। ज़फ़र भाई <laughs> पीछे देखें <laughs> यहाँ मैं कैसे बैठा हुआ हूँ, बिल्कुल शाही अंदाज में। तो आज का शायद वीडियो इतना ही रहेगा, क्योंकि अभी पॉसिबल नहीं है ऊपर जाना, गिर सकता हूँ मैं, बरसात है। इंशाल्लाह दो दिन के बाद मैं जाऊँगा तो आपको मैं ये वीडियो यूट्यूब पे पोस्ट करूँगा और आप ये वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही भाई बहनों जितनी भी हो, अल्लाह हाफिज़, फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह। जय हिंद, जय भारत।